राधे राधे दोस्तों, Cook with Upasana Mishra में आपका स्वागत है।
आज के इस वीडियो में हम बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी बाजरे के आटे के लड्डू बनाएँगे। इन्हें बनाना आसान है तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। लड्डू बनाने के लिए गैस पे कढ़ाई रखेंगे, एक चम्मच घी डालेंगे, एक चौथाई कप बादाम डालेंगे, लो टू मीडियम फ्लेम पे 30 से 40 सेकंड के लिए भूनेंगे। बादाम हल्के से फ्राई हो गए हैं, एक चौथाई कप काजू डालेंगे, 30 से 40 सेकंड के लिए और भूनेंगे। काजू बादाम फ्राई हो गए हैं, एक प्लेट में निकालेंगे। इसी घी में आधा कप कद्दूकस किया हुआ सूखा नारियल डालेंगे, हल्का कलर चेंज होने तक भूनेंगे। नारियल भी भुन गया है, एक कंटेनर में निकालेंगे। कढ़ाई में आधा कप घी डालेंगे, घी को गर्म होने देंगे। घी गर्म हो गया है, हमने यहाँ पे एक चौथाई कप गोंद लिया है। थोड़ा थोड़ा करते हुए गोंद को फ्राई करेंगे। फ्लेम को मीडियम रखेंगे, लगातार चलाएँगे। आप देख सकते हैं गोंद कितनी जल्दी फ्राई हो रहे हैं। सारे गोंद फूल गए हैं, प्लेट में निकालेंगे। बचे हुए गोंद भी फ्राई करेंगे। कढ़ाई में घी बचा है, इसी में आधा कप घी और डालेंगे। दो कप बाजरे का आटा डालेंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पे लगातार चलाते हुए इसे तब तक भूनेंगे जब तक इसमें से घी अलग ना हो जाए। काजू बादाम को छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। आप इन्हें दरदरा ग्राइंड कर सकते हैं। लगभग 15 से 20 मिनट हो गए हैं, आटा भुन गया है। आप देख सकते हैं इसमें से घी भी अलग हो गया है। गैस को बंद करेंगे और इसे कंटेनर में निकालेंगे। आटे के ऊपर कटे हुए काजू बादाम भी डालेंगे, साथ ही भुना हुआ नारियल डालेंगे। गोंद को कटोरी से क्रश करेंगे। हमने गोंद को भी क्रश कर लिया है, सेम कंटेनर में डालेंगे। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर आप चीनी डालना चाहते हैं तो इसी स्टेज में पिसी हुई चीनी को डाल के मिक्स करें और फिर लड्डू बना लें। चीनी डालते वक्त एक बात का ध्यान दें कि आटा गर्म नहीं होना चाहिए। लेकिन लड्डू को और हेल्दी बनाने के लिए हम इसे गुड़ से बनाएंगे। हमने गैस पे कढ़ाई रख दी है, डेढ़ कप कट किया हुआ गुड़ डालेंगे। लो फ्लेम पे लगातार चलाते हुए गुड़ को मेल्ट करेंगे।
आप देख सकते हैं गुड़ मेल्ट हो गया है। इसे और नहीं पकाना है, बस मेल्ट ही करना है। गैस को बंद करेंगे और इसे लड्डू के मिक्सचर के ऊपर डालेंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे। हमने सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। थोड़ा सा मिक्सचर लेंगे और लड्डू बनाएँगे। लड्डू का साइज़ आप अपने अनुसार बड़ा या छोटा रख सकते हैं। एक लड्डू बनके तैयार है। सेम प्रोसेस से सारे लड्डू बनाएँगे। मैं आपको एक लड्डू तोड़ के दिखाती हूँ। देखिए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लड्डू बनके तैयार है। लड्डुओं को ठंडा हो जाने के बाद आप इन्हें कंटेनर में दो महीने के लिए स्टोर कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। राधे राधे।